नमस्कार मित्रों आज हम चालेंगे बिंदिकी राजधानी रीवा जिलेश से लगभग 40 किलोमीटर की दूरी में इस्थित है देथ तलाव सिवजी का मंदिर जहां एक अध्भुत मंदिर है दोस्तों यह मंदिर का प्रमुक द्वार है यह गेट मेंगेट है और यह मंदिर है कहा जाता है कि यह मंदिर सिर्फ एक पत्थर पर बनाया गया है यहां चाओबी सिव घंटे यहां मंदिर के पुजारी भगवान सिव के सेवा में लगे रहते हैं आपको जो यह मंदिर दिख रहा है यह मात्र एक पत्थर का बनाया हुआ है यहां पे किसी को भी यह नहीं पता कि यह मंदिर कब बना किस सन में बना किस युग में बना सिर्फ यह पता है कि यह जो भूमी है वो स्रिंगी रिसी हुआ करते थे कभी उनकी तब इस्थली है सरकार ने यहाँ इस मंदिर में दूसरा गिटवी करवाना चाहा लेकिन यह मंदिर में कोई भी मसीन काम नहीं की इस मंदिर के अंदर यहाँ संकर भगवान सिव जी की मूर्ती है आपको यह दरवाजा छोटा सा दिख रहा है इसी बजह से सरकार पसासर यह चाहता था कि यहाँ पे भील बहुत बढ़ जाती है इसलिए एक और गिट एक और दर्वाजा बना दिया जाए लेकिन यहाँ पे इस मंदिर में कोई भी मसीन काम नहीं की इस बजह से दूसरा कोई दर्वाजा नहीं बन पाया भब्य मंदिर है और बहुत प्राचीन मंदिर है यहाँ पे जितने भी सादू संत है और जितने भी लोग है तो किसी को यह नहीं पता है कि ये मंदिर कितने सालों से कितने बर्सों से ये मंदिर बना हुआ है ये इतना पाचीन मंदिर है जहां पे किसी को ये जानकारी नहीं है कि किसी सभी में ये मंदिर बनाया गया था और आभी आज भी देख लीजिए ये मंदिर की स्थित वैसी की वैसी ये मंदिर एक पत्थर में बना हुआ है यहां देवतलाव बोला जाता है और यहां पे देखे कि यह कर्मा भगवान द्वारा बनाया गया था और एक रात में बना गया यहां पे जो लोग बताते हैं कि यह मंदिर एक रात में बनाया गया था और यह मंदिर बना है इस मंदिर में कहीं जोड़ नहीं है और बिन्दप्रदेष और यह एट एहम प्रशी मंढूब है जहां पे लोग दूर से को सद्धालू गोदेश से कई प्रदेशों से आते हैं यहां पे दरसन करने माननत मांगने और सद्धालूं यहां पे हर मननत पूरी होती है तो यहां पे इस्थान में हम खड़ें यह देद तलाप मंदिर है बहुत ही प्राचीन मंदिर है संकर जी का जो कि एक पत्थर में निर्वान हुआ है कई बैग्यानिक यहां आके दूसरा दर्वाजा करना चाहे इस मंदिर में लेकिन कहा जाता यहां के इस्थानी लोग क्रसासन को अवगत कराते हैं लेकिन फिर भी कई सालों से वो समस्यां बरकरार हैं आज तक कोई भी समस्या का हल नहीं निकाला गया और इस तरह की समस्या आपको बताएंगे कि कैसी समस्या है यहां तो यह पहले तो यात्रियों के लिए पानी की ब्यस्था नहीं है यहां प्रति दिन रोड चढ़ाने के लिए आते हैं असनान कराने के लिए आते हैं तो उनको यह एक तो पानी की ब्यस्था की जाए दूसरा यात्रियों के लिए सुलब संचालय असनानागार आज इत् सफाई के लिए एक पर्मानेंट एक दोशों की दार रखे जाए जिससे कि यहां सब सफाई बराबर कुद्धी रहे हैं हम आपको अब यहां के महंत जी से मुलागात करवाते हैं और उनसे कुछ मंदिर की विश्यस्ताओं के बारे में जानते हैं कि अध्यों कि अध्य भूंते हैं यहां उनके सब्सेट आप देहां पधारे जी अध्यकं कि अध्य चिदिक यह सिंगिरों कि होए यह तापो वोड़ा और पिश्करमा जी के बनाया हूँए मंदीर है है एक रात का बना हुआ मंदीर है इत्ता लोग जानते हैं बस कर पोर पपार पाउटाज नहीं लगाता है मित्र यह चैनल सुस्क्राइब जरूर कर ले हम आपको इसी तरह के बिंद के कई एहम जगहों